Jab vasana sataए तो क्या करें? जब सेक्सुअल अर्ज आए तो क्या करें? जब पॉर्न देखने का मन करे तो क्या करें? जब मास्टरबेशन करने का मन करे तो क्या करें? कुछ पूछें अपने आप से, एक आध बार नहीं, कई दिनों तक, कई महीनों तक कुछ बेसिक क्वेश्चंस पूछें और इसका आंसर्स तुरंत नहीं आएगा, इसको टाइम लगेगा आने में, बट क्वेश्चंस को अपने पास रखें। सबसे पहला क्वेश्चन कि वासनाएं होती क्या हैं? वासनाएं मूवमेंट होती हैं। जिस समय हम वासनाओं से ग्रसित होते हैं, सेक्सुअल एक्टिविटी से अट्रैक्ट होते हैं, उस समय हमारे ब्रेन में कुछ चीज़ मूव कर रही है, कुछ ऐसे मूवमेंट्स हो रहे हैं कि हमारे हाथ, पैर, बॉडी और हमारे केमिकल्स को ऐसे बिहेव कराने पर मजबूर कर रहे हैं जिसमें कि हमारे सेक्सुअल अर्जेस रिलीज़ हो, स्पर्म्स रिलीज़ हो, या सेक्स में हम जाएं, या हम कोई चीज़ देखें, पॉर्न देखें, या हम किसी से सेक्सुअल की बातें करें। बट वो सब चीज़ें क्या हैं? कुछ मूवमेंट्स हैं। जब तक आप ये नहीं पूछेंगे ना अपने आप से कि ये मूवमेंट्स हैं, तो उन मूवमेंट्स को कंट्रोल करना नहीं आएगा। जैसे कार क्या है, कार की मूवमेंट्स किस चीज़ से कंट्रोल होती है? स्टीयरिंग से, क्लच, क्लच से, गियर से, ब्रेक से। ऐसे ही ऐसा नहीं होता है कि आप सडनली आपको वासनाएं पकड़ रही हैं, उसके पहले भी कुछ होता है, कुछ ऐसी चीज़ें जो बहुत ही सेफ और नॉर्मल लगती हैं, बट वो काम करती हैं। जैसे गाड़ी जब चालू करते हैं और उसको आगे बढ़ाते हैं, उसके पहले आप दरवाज़ा खोलते हैं, गाड़ी में बैठते हैं, चाबी लगाते हैं, ऑन करते हैं और फर्स्ट गियर लगाते हैं। ये सब बहुत सोफिस्टिकेटेड एक्शंस हैं जो गाड़ी को चलने से पहले करना होगा आपको। ऐसे ही वासनाओं को, आपके बॉडी को, आपके mind को ग्रिप करने से पहले बहुत सी छोटी-छोटी और मासूम चीज़ें होती हैं जिसके ऊपर आपका बहुत बड़ा कंट्रोल है, लेकिन आपको पता नहीं है क्योंकि आपने कभी पूछा नहीं है कि वासनाएं होती क्या हैं। वासनाएं दो तरह की होती हैं, जैसे हमने जुनुगा में पढ़ा है। ये छोटी-छोटी होती हैं और ये ग्रुप्स में भी होती हैं। हमारे ब्रेन में और हमारे बॉडी में ढेर सारी वासनाएं होती हैं। आप जिस वासना की बात कर रहे हैं वो सेक्सुअल वासना है, जिसमें आप सेक्स के ही थॉट्स, सेक्स की एक्टिविटी, सेक्स की फिल्में, सेक्स की चीज़ें ही सोचते हैं। इसके अलावा भी बहुत सी वासनाएं होती हैं, जैसे किसी को किताब पढ़ने की बहुत तलब होती है। जैसे नहीं सलमान खान जो खान एकेडमी के हैं, बोलते हैं जब तुम्हें मैथ्स देखकर तुम्हारा दिमाग पागल न हो जाए तो खुश न हो जाओ तो क्या कहें। उनको मज़ा आता है, अलजेब्रा में मज़ा आता है, उनको पढ़ाने में मज़ा आता है। अब सचिन तेंदुलकर जैसे लोगों को या लता मंगेशकर जैसे लोगों को गाना गाने में और क्रिकेट खेलने में मज़ा आता है।
तो उनकी वासना है, वो पॉजिटिव वासना है। आपके पास जो वासना है उसको आप हो सकता है नेगेटिव वासना बोले, बट ऐसी ही वासनाओं की अलग अलग क्वालिटीज़ होती हैं। और ये सारी वासनाएं जब इकट्ठी होती हैं तो एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाती हैं, एक संविधान बनाती हैं, जिसके लिए आपको मजबूरन वैसे ही बिहेव करना पड़ेगा। अब मान लीजिए आपके ब्रेन में सेक्सुअल थॉट्स या सेक्सुअल लाइकिंग्स की मात्रा ज़्यादा है और किताबों को पढ़ना या कोई बहुत अच्छा एक्शन करना या पर्पसफुल लिविंग करना, उसकी वासनाज कम है, तो डोमिनेटिंग क्या रहेगा? सेक्सुअल एक्शंस। लेकिन अब आपको पता चल गया वासनाएं क्या हैं, तो आप धीमे धीमे इनको कल्टिवेट कर सकते हैं। सेक्सुअल थॉट्स रहेंगे, वासनाएं रहेंगी, एक्शंस भी रहेगा, लेकिन आपको मालूम पड़ गया कि ये इसलिए है क्योंकि ये कम है। जैसे बॉडी में बीमारी क्यों होती है? क्योंकि एंटीबॉडीज़ कम होते हैं, इसलिए हम लोग लोगों को एंटीबायोटिक्स देते हैं ताकि वो बीमारी के साथ फाइट करने में मदद करे। जब बैक्टीरियाज कम पड़ जाते हैं, वायरसेस कम पड़ जाते हैं, तब आदमी हेल्दी हो जाता है। ऐसे ही आपको वासनाओं को पहचानना होगा, उनकी क्वालिटी को, उनकी ग्रेड्स को, और कैसे एक चीज़ ज़्यादा होती है तो दूसरी चीज़ कम होती है। ये मत कहिएगा कि मेरे अंदर में सेक्सुअल या कि मेरे अंदर में वासना है या मेरे अंदर में लस्ट ही लस्ट है। हर किसी के अंदर में अगर वो ज़िंदा है, अगर वो सोच सकता है, अगर वो खा पी सकता है, किसी से बात कर सकता है, इसका मतलब ये है कि उसके अंदर में और भी पॉजिटिव वासनाएं हैं और उसको एक्नॉलेज करना होगा। दूसरी बात, ये वासनाएं होती कहाँ हैं? ये वासनाएं बाहर नहीं होती हैं। जब आप किसी वीडियो को देखते हैं या किसी ऑपोजिट सेक्स को देखते हैं, लड़की को या लड़के को देखते हैं, या कम कपड़े में किसी को देखते हैं, तो वहाँ पर वासनाएं नहीं होती हैं। ये वासनाएं हमारे ब्रेन में सेव्ड होती हैं। अब दो लोग हैं मान लीजिए, और दोनों को एक ही फिल्म दिखाई जाए बिना कपड़ों के, तो एक आदमी बहुत अट्रैक्ट होगा, दूसरा आदमी अट्रैक्ट नहीं होगा। अगर फिल्म में पूरी तरह से वासना होती तो दोनों अट्रैक्ट होते, लेकिन दोनों में से एक के ब्रेन में उसका एक नॉर्थ पोल साउथ पोल है, चुंबक है, दूसरे का चुंबक कमज़ोर है। इसका मतलब ये है कि कोई भी आदमी आपको डिस्टर्ब नहीं कर सकता, कोई भी फिल्म डिस्टर्ब नहीं कर सकती, कोई भी और बाहर का इंसान आपको डिस्टर्ब नहीं कर सकता। इसकी पूरी जिम्मेदारी और आपकी पूरी ताकत आपके अपने ही ब्रेन में है। इसका मतलब ये है, जिस समय आप ये वीडियो देख रहे हैं या जब आप वॉक कर रहे हैं, जब किसी से बात कर रहे हैं, तो सारी की सारी चीज़ें आपके ब्रेन में चल रही हैं। इसलिए एक चीज़ को दिमाग से हटा दीजिए कि लोग आपको ऐसा बनाते हैं, आप, क्योंकि जो भी चीज़ की आपके हाथ में कंट्रोल नहीं है उसको आप कुछ नहीं कर सकते। और वासनाएं पूरी तरह से आपके कंट्रोल में हैं। अभी नहीं है बट हो जाएंगी, बट हैं आपके ही ब्रेन में। जब तक आप पॉजिटिव वासनाओं को और कल्टीवेट नहीं करते हैं तब तक आपकी नेगेटिव वासनाज, ये ब्रेन के अंदर की बात है, बाहर कहीं नहीं है। इसलिए इस दूसरी बात को ध्यान रखिएगा कि वासनाएं कहाँ होती हैं, हमारे ही ब्रेन में होती हैं। तीसरी बात, ये वासनाएं आती क्यों हैं, ये वासनाएं किस चीज़ का रिजल्ट है? इसका बहुत ही सिंपल और सीधा लॉजिक है, आंसर है, बट इसको एक्सपेरिमेंटल तरीके से समझिएगा, इसको करके समझिएगा। वासनाएं आती हैं भोजन से। जिस समय हम खाना खा रहे हैं उस समय हमारे डोमिनेंट थॉट्स कौन से हैं, उससे हमारा ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट वासनाएं बनती हैं। इसलिए अगर आप एक फ़िल्म देखते समय खाना खा रहे हैं, चाहे उस फिल्म में कोई सेक्सुअल चीज़ हो रही है या उसमें कोई रोमांस की सीन चल रही है या उसमें कोई वायलेंस का सीन चल रहा है, तो आपको पता नहीं है, बट आपके ब्रेन में अनकॉन्शियस रोमांस की या सेक्स की या वायलेंस की वासनाएं इकट्ठी होती जाती हैं। उस भोजन के ज़रिए बॉडी में जाता है, बॉडी से ब्रेन में पहुंचता है। दूसरी चीज़ है जो कि वासना लाती है, वो है हमारी हैबिट्स। जिन चीज़ों को हम बार-बार करते हैं उन चीज़ों की वासनाएं ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती हैं, वो ज़्यादा होती हैं। ये सब आपको ताकत दे रही है। ये, ये मत कहिएगा कि हाय राम मेरे को तो हैबिट हो गई वासना की, या मैं बिना टीवी देखे खाना नहीं खा सकता। जब आपको पता चल जाता है कि टीवी देखते समय या फिल्म देखते समय या किसी चीज़ को बार-बार करने से वासना मजबूत होती है, इसका मतलब ये है अगर मैं कोई और चीज़ बार-बार करता हूँ तो इसकी स्ट्रेंथ कम हो सकती है। ये जो वासना जो मुझे परेशान करती है उसकी स्ट्रेंथ कम हो सकती है। और तीसरी चीज़ जिसकी वजह से आपकी वासना क्रिएट होती है, कम होती है, वो है लैक ऑफ डिसिप्लिन या लैक ऑफ ऑर्डर। ये क्या होता है? ये थोड़ा सा नेगेटिव टर्म है। इसमें आप कुछ करते नहीं हैं, इसमें आप कुछ नहीं कर रहे हैं, इसलिए वासनाएं बढ़ रही हैं। अगर आप रेगुलर और हेल्दी खाना नहीं खाते तब वासनाएं मजबूत होती हैं। बेसिकली वासना हमारे फिजिकल बॉडी के इरेगुलरिटीज़ की वजह से आती है। हमारे बॉडी में एंगर, फ्रस्ट्रेशन, जब ये सब चीज़ें इकट्ठी हो जाती हैं तो उसको बाहर रिलीज़ करने के लिए हमारी बॉडी, हमारा mind सेक्स को एक ज़रिया बनाता है। तो वासनाएं हम क्या-क्या चीज़ें नहीं कर रहे हैं उससे भी क्रिएट होती हैं। हमारी लाइफ में अगर कोई रेगुलरिटी नहीं है, कोई डिसिप्लिन नहीं है, कोई ऑर्डर नहीं है, तो उसकी वजह से भी हमारी वासनाएं क्रिएट होती हैं। ये गुड न्यूज़ है। इसका मतलब ये है अगर आपने दो दिन या तीन दिन के लिए रेगुलरिटी को एक्सपेरिमेंट किया, मैंने कहा ना ये एक्सपेरिमेंट की चीज़ है, तो आप देखेंगे कि आपकी वासनाएं थोड़ी सी कमज़ोर हुई हैं। चौथी चीज़ आपको समझनी है कि वासनाएं आती हैं और ख़त्म होती हैं, ऐसा नहीं है। ये शुरुआत में बहुत ही सटल तरीके से हमको आती थी और हमको परेशान नहीं करती थी। उस समय हमको पता भी नहीं था कि ये हमको एक दिन इतना स्ट्रांगली ग्रिप कर जाएंगी, और जब जाएंगी तो इनकी मात्रा धीमे धीमे कम होगी। उसको पहचानना होगा ताकि आप बता सके कि मैं ग्रो कर रहा हूँ, मैं अपने एक्सपेरिमेंट्स में, अपने साधना में, अपने तपस्या में ग्रो कर रहा हूँ।
ये बहुत धीमे धीमे होगा, एक्सपेरिमेंट के ज़रिए होगा। आप देखेंगे जिस दिन आपने समय पर उठे हैं, समय पर एक्सरसाइज किया है, सही मात्रा में और सही टाइप का खाना खाया है, बहुत ज़्यादा आपने टीवी नहीं देखा है, कोई पॉर्न नहीं देखा है, तो आपका mind में उस तरह की एक्टिविटीज़ नहीं चल रही हैं, आपकी वासनाएं आपको ग्रिप नहीं कर पा रही हैं। और वाइस वर्सा, आप जिस दिन नहीं करते हैं ये सब चीज़ें, आप इरेगुलर दिन बिताते हैं, आप डिस्टर्ब रहते हैं, आप खाना इरेगुलर खाते हैं, उस उस कंडीशन में आपकी वासनाएं ज़्यादा ग्रिप करती हैं आपको। जितना आप इसको देख पाएंगे उतना ही आपको करना कुछ नहीं पड़ेगा, बट आपकी रेगुलेशन, आपकी कंट्रोल बढ़ती जाती है। अब कुछ लोग ये कहते हैं कि अगर तुम्हें वासनाओं से बचना है तो अपनी ज़िंदगी में एक पर्पस खोजो, खाली मत रहो। अब ये इतना इतना क्विक फिक्स सोल्यूशन नहीं है। ये ऐसा नहीं है कि आज मैं सेक्सुअल थॉट से परेशान हूँ और मेरी एडिक्शन हो चुकी है पोर्नोग्राफी की या किसी चीज़ की, और मैं कल ही जा कर के अपनी पर्पस खोज लूँ। अब बहुत से लोग कोशिश करते हैं आपको पर्पस देने के लिए, आर्टिफिशियल पर्पस देने के लिए कि कुछ सोशल वर्क कर लो, किसी गुरु जी की सेवा कर लो या उनका प्रचार प्रसार कर लो। लेकिन ये पर्पस जब तक आपका अपना खुद का नहीं होता, खुद का डिस्कवर्ड पर्पस नहीं होता, तब तक वो स्ट्रेंथ नहीं पकड़ता। लेकिन पर्पस से भी पहले मैं चाहता हूँ ये चीज़ आप समझिए, ये बहुत पावरफुल चीज़ है अगर आप अपनी वासनाओं के मालिक बनना चाहते हैं। एक चीज़ है जो कि मैं Business के वीडियोस में समझाता हूँ, उसको बोलते हैं एंट्रपी। एंट्रफी वो क्या है? एक तरह का बुढ़ापा है। अगर आप अपनी मसल्स को यूज़ नहीं करते हैं तो मसल्स कमज़ोर हो जाते हैं। ऐसे ही कुछ चीज़ें हैं जो आप सेक्सुअल एक्टिविटीज़ के बाद करते हैं और उससे आपका मेंटल स्ट्रेंथ और कमज़ोर हो जाता है। वो क्या चीज़ है? वो है रिग्रेट, पछतावा। हम लोगों को लगता होगा कि नहीं, पछतावा बहुत अच्छी चीज़ है, हमको हेल्प करती है इस वासना से निकलने के लिए, लेकिन ऐसा नहीं है। रिग्रेट एक ऐसी जहरीली चीज़ है जो हमको केवल ये फील कराती है कि हमको ख़राब लगा है। फैक्ट ये है कि हम जब भी कोई अपने आप को ऐसी बातें बोलते हैं कि मुझे नहीं करना चाहिए था, मैं गलत हूँ या मैं कुछ भी कहता हूँ, उस कंडीशन में मैं खाली अपने ही बॉडी, अपने ही ब्रेन, अपने ही अपने ही सेंटर्स के खिलाफ, हमारा एस सेंटर है, उसके खिलाफ फाइट करते हैं, उसको हम बुरा बुरा बोलते हैं। ये ऐसा है जैसे आप अपने घर में अपने बच्चे को डांट रहे हैं या अपने एम्प्लॉय को डांट रहे हैं या अपने फ्रेंड को डांट रहे हैं, और अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो आपको सोल्यूशन दे, वो आपको हेल्प करे, आपको सपोर्ट करे, तो ये डांट से नहीं होगा। इसलिए रिग्रेट को पहचानिए और उसको ड्रॉप करिए। जब भी आप सेक्सुअल एक्टिविटी में जाते हैं और उसमें से निकल के आते हैं, just look at it without condemnation, without judgement, और साथ ही साथ खेलिए, एक्सपेरिमेंट करिए उन चीज़ों के साथ जो गहरी हो सकती हैं।
गहराई तब तक नहीं आएगी जब तक सुपरफिशियलिटी को आप ध्यान से नहीं देखेंगे, जब तक आप ऊपर ऊपर की चीज़ें पहले हटा करके गहराई में नहीं जाएंगे। सब्जेक्ट्स के साथ भी करना पड़ता है आपको। अब हो सकता है आप Business करना चाहते हैं केवल इसलिए क्योंकि आप, आपको अमीर बनना है, या आप कोई कोर्स करना चाहते हैं क्योंकि आप बहुत जल्दी आगे बढ़ना चाहते हैं। ये सब चीज़ें सुपरफिशियलिटी है। जैसे ही आपको किसी भी चीज़ के बारे में थोड़ी भी गहराई समझ में आएगी, आप देखेंगे आपका जो कॉन्शियसनेस है वो बहुत बिजी होना शुरू हो जाएगा। Because गहराई का एक बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रेविटी होता है, वो आपको खींच ले आता है उस चीज़ से जिसको भी आप वासना बोलते हैं। इसीलिए बहुत से लोग बोलते हैं कि फ्री मत रखो अपने आप को, लेकिन आर्टिफिशियली बिजी मत रखिए। ऐसा मत सोचिए कि मैं अगर किसी की सेवा कर रहा हूँ, मैं कहीं ट्रैवल कर रहा हूँ या मैं कुछ कर रहा हूँ तो मैं, तो मैं वासना से जीत जाऊँगा। वासना उस समय केवल छुपी रहेगी और वेट करेगी राइट टाइम का। इसलिए आपको जब भी आपकी वासना ग्रिप करे और आप उसको गिव इन कर दें, आप हार जाएं, तो आप यही बोलिए कि ठीक है, मेरी बॉडी है, वो एंजॉय करना चाहती थी, मैंने एंजॉय किया, अब मैं बाहर आ रहा हूँ और अपने जो मेरा काम है, जिसको मैं समझना चाहता हूँ, जिसको करना चाहता हूँ, उसमें और गहरे जाऊँगा। हो सकता है ना जा पाए, बट कम से कम आप थोड़ा ट्राई करें। दिन, हफ्ते, महीने में आप देखेंगे अगर लगे रहेंगे तो आपकी वो सब्जेक्ट की गहराई, आपके ब्रेन की एंगेजमेंट की वजह से आप, आपके पास टाइम नहीं रहेगा। जब भी सेक्सुअल एक्टिविटी आएगी आप देखेंगे कि उसकी जो, जो वेव्स की जो भारीपन था कि पहले आके डुबा ले जाती थी, वो अब बहुत हल्की वेव्स है, आप आराम से उसको टाल पा रहे हैं। और साथ ही साथ आप उसके, उसको भी समझ पाएंगे। जब भी सेक्सुअलिटी के साथ आप एंगेज होंगे, उसकी भी पूरी लाइफ प्रोसेस को, उसके एक्टिविटी को समझ पाएंगे। जैसे ग्रेट मास्टर्स कहते हैं कि अपने बॉडी को अगर मालिक बनना है तो उसके हर छोटे छोटे एक्टिविटीज़ को, को समझना होगा, तभी वो आपके रेगुलेशन में आती है। ये बॉडी आपकी अपनी एक आधी सेल्फ है, इसकी गर्दन दबा करके इसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते। इसको केवल पालतू जानवर की तरह, जैसे कोई बहुत प्यार से किसी जानवर को रखता है अपने यहाँ पालतू जानवर को, ऐसे ही आपको बहुत ही प्यार से इसको पालना होगा, तब जा कर के आपकी बात मानेगा। और साथ ही साथ आपको वो चीज़ें देगा जो आप करवाना चाहते हैं इससे। आप ये इसको एक घोड़े की तरह देखिए कि आप इसको राइड करना चाहते हैं और रेस दौड़ाना चाहते हैं, आप बहुत कुछ करवाना चाहते हैं, लेकिन इसी बॉडी को यूज़ करा के आप रेस छोड़िए, आप तो इसको डीप meditation में, समाधि में ले जाना चाहते हैं, तो वो ज़बरदस्ती नहीं होता है। समाधि, ज्ञान और जो भी बॉडी के बियॉन्ड की चीज़ें हैं, उसके लिए बॉडी का पूरा सपोर्ट चाहिए होता है। इनफैक्ट फिजियोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन होता है, ब्रेन के टिश्यूज़ ट्रांसफॉर्म होते हैं, तब जा कर के आप समाधि में जाते हैं। लेकिन उसके लिए आपका ब्रेन, आपका बॉडी आपको कोऑपरेट करे। इसलिए क्रिटिसाइज मत करिए, गहराई के साथ एक्सपेरिमेंट करिए।
और देखिए कि क्या क्या वासनाएं हैं और कौन कौन सी वासनाओं को मैं इवॉल्व कर सकता हूँ, बढ़ा सकता हूँ। इसीलिए हम लोगों ने पूरा SPMT का कोर्स बना रखा है ब्रह्मचर्य का, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत डेप्थ में आप जाकर के सब्जेक्ट को स्टडी करेंगे। दोस्तों, spirituality के लिए जिनों का बेसिक और एडवांस कोर्स है। Business को बहुत गहराई से समझने के लिए WBX है। ढेर सारे अलग अलग डिसीजंस लेते हैं छोटे लेवल पे और बहुत बड़े बड़े लेवल्स पे, उसके लिए BDM है, बेस्ट डिसीजन मेकिंग कोर्स। इसके अलावा रिलेशनशिप को मजबूत करने के लिए LIMITLESS, Parenting सीखने के लिए SPPT और ब्रह्मचर्य को साधने के लिए SPMT। इन सारे कोर्सेज को अगर आप एक साथ करना चाहते हैं तो उसमें बहुत HEAVY DISCOUNT है। इस नंबर पे व्हाट्सएप करके आज ही जानकारी लीजिए। ठीक है, नमस्कार।